नमस्कार दोस्तों, SN ELECTRICAL ACADEMY के यूट्यूब चैनल पे आप सभी का स्वागत है। दोस्तों 21 DECEMBER 2022 के UPRVUNL electrician TG2 का रिसेंटली एग्ज़ाम हुआ था, उसी पेपर का हम सॉल्यूशन कर रहे थे और ये MORNING SHIFT का QUESTION PAPER है जिसमें हम अब तक 5 पार्टों में यानी 125 क्वेश्चन को सॉल्यूशन किया हुआ है। ये मेरा छठा नंबर पार्ट है और इसमें हम 126 से आगे के क्वेश्चनों को हल करेंगे और ये 150 तक चलेंगे। एक पेपर कंप्लीट इस वीडियो तक समाप्त हो जाएगा, मतलब एक पेपर का सॉल्यूशन हमने 6 पार्ट में किया हुआ है। चलिए बिना देर किए हम क्वेश्चन का सॉल्यूशन करते हैं। 126 नंबर क्वेश्चन जो है इसमें कहा जा रहा है कि यूजेटी यानी यूनि जंक्शन ट्रांजिस्टर की एक विशेषता, एक विशिष्ट विशेषता होती है कि इसे, कि इसे ट्रिगर करने पर उत्सर्जक धारा पुनर्योजी रूप से तब तक बढ़ती है जब तक कि डॉट डॉट द्वारा सीमित न किया जाए। तो रीजनरेटिव करंट जो होती है ट्रिगर में, यूजेटी में, आप सब भी जानते होंगे यूजेटी जो रखता है वह निगेटिव कैरेक्टरिस्टिक रखता है। तो इसमें जो, अ, रीजनरेटिव करंट जो होती है वह कंट्रोल की जाती है एमीटर पावर से कंट्रोल की जाती है। तो यहाँ पे दिया है कि उत्सर्जित रीजनरेटिव करंट जो होगी वो किससे कंट्रोल की जाएगी, तो वह एमीटर पावर से कंट्रोल की जाएगी। ऑप्शन नंबर ए में दिया है एमीटर पावर, इसलिए ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला नंबर क्वेश्चन 127 नंबर क्वेश्चन, 127 नंबर क्वेश्चन में कहा जा रहा है कि नॉर्मली टू मेजर किलोवाट घंटा KVAR MD and kilo volt ampere घंटा यूज किसमें किए जाते हैं। तो आप सब भी जानते होंगे ट्राइवेक्टर जो मीटर होता है उसमें हम एक्टिव पावर, रिएक्टिव पावर और एपरेंट पावर को तीनों को मेजर करते हैं एक ट्रिंगल को बना करके। अब ये जो होता है यह एक्टिव पावर होता है जिसे हम एक्चुअल पावर भी बोलते हैं। ये के वी ए आर होता है जिसे हम रिएक्टिव पावर बोलते हैं और इसे हम एपरेंट पावर बोलते हैं, आभासी शक्ति है। तो यह किस पे निकाला जा रहा है, तो ट्रिंगल यानी वेक्टर मीटर से, यानी ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हो जाएगा। ये सभी राशियां वेक्टर मीटर से ज्ञात की जाती हैं। अगला क्वेश्चन अगला जो क्वेश्चन है 128 नंबर, इसमें कहा जा रहा है कि डॉट डॉट पदार्थों का वह गुण जिसके कारण वह अपने भीतर चुंबकीय अभिभव मतलब कि फ्लक्स, मैग्नेटिक फ्लक्स के निर्माण का विरोध करता है, वो क्या कहलाता है। तो जिस तरीके से विद्युतीय सर्किट में करंट का विरोध कौन करता है, तो रेजिस्टेंस करता है, उसी तरीके से मैग्नेटिक सर्किट में करंट के समरूप कौन होता है, तो फ्लक्स होता है। अब इस मैग्नेटिक सर्किट में फ्लक्स का जो विरोध करेगा वो कौन होगा, तो वो उसे हम कहेंगे आरएम। आरएम का मतलब होता है रिलक्टेंस। तो कौन विरोध करेगा, मैग्नेटिक फ्लक्स का रिलक्टेंस करेगा। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। और जिस तरीके से वैद्युतिक सर्किट में चालकता होती है उसी तरीके से मैग्नेटिक सर्किट में परमिएंस होता है। अगला क्वेश्चन, अगला जो क्वेश्चन है 129 नंबर, इसमें कहा जा रहा है कि what is the source of error in moving iron instrument. Moving iron instrument में किस प्रकार के एरर पाए जाते हैं, तो आप यहाँ ध्यान से देखिएगा, एम आई को हम कहते हैं मूविंग आयरन इंस्ट्रूमेंट। ये जो इंस्ट्रूमेंट है इसमें डिफ्लेक्टिंग टार्क जो होता है वो करंट के वर्ग के समानुपाती होता है, इसीलिए कहा जाता है कि मूविंग आयरन इंस्ट्रूमेंट जो होता है वह इसका पैमाना नॉन लीनियर होता है और एक ही होता है। अब इसमें जो एरर के बारे में पूछा है कि एरर क्या है, तो इसमें एक चीज और होता है कि डिफ्लेक्टिंग टार्क करंट के तो वर्ग के समानुपाती हुआ, फिर यह वर्क किस पे करती है, किस सप्लाई पे, तो यह एसी प्लस डीसी दोनों सप्लाई पर समान रूप से वर्क करती है। तो इस इंस्ट्रूमेंट में फ्रीक्वेंसी एरर मिलता है। अब यही क्वेश्चन पूछा था कि what is the source of error in moving iron, मतलब मूविंग आयरन में किस प्रकार के सोर्स एरर होता है, तो वो फ्रीक्वेंसी एरर होता है। ऑप्शन नंबर सी में दिया गया है फ्रीक्वेंसी एरर, इसलिए ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है ये भी डाटा बेस्ड क्वेश्चन है, वायरिंग का क्वेश्चन है। आप सबको पता होगा कि आईई मतलब इंडियन इलेक्ट्रिसिटी रूल के अनुसार ऐसे बिंदु पर जहां से आपूर्ति प्रारंभ होती है और निम्न और मध्य वोल्टता की आपूर्ति में डॉट डॉट से अधिक का अंतर नहीं होना चाहिए। मतलब हमारा इंडियन इलेक्ट्रिसिटी रूल ये कहता है कि लो एंड मीडियम वोल्टेज में वोल्टेज का वेरिएशन जो होता है वो कितने का होना चाहिए, आप सबको इसमें बताना है। तो ध्यान दीजिएगा, लो एंड मीडियम वोल्टेज है तो उसमें वोल्टेज का वेरिएशन जो होता है वो 5% या 6% होता है। ये पहले चलता था, अब इसी को अपडेट करके 6% कर दिया गया है। कभी भी याद रखिएगा ये दोनों एक साथ नहीं आएंगे। इसके बाद हाई एंड एक्स्ट्रा हाई में वोल्टेज का वेरिएशन जो होता है वह साढ़े बारह परसेंट का होता है। इसके बाद किसी मेंस पर यानी कोई उपकरण हम ऑन करते हैं तो उस टाइम जो वोल्टेज का ड्रॉप होता है वो कितने का होना चाहिए, तो वह प्लस माइनस तीन परसेंट का होना चाहिए। आप सब भी जानते हैं कि फिर फ्रिक्वेंसी में कितने का वेरिएशन होता है, तो फ्रिक्वेंसी में भी मेंस वोल्टेज ड्रॉप के बराबर ही इसमें भी होता है प्लस माइनस तीन परसेंट का। चूंकि यहाँ पे लो एंड मीडियम का पूछा था इसलिए हम पांच को प्रीफर करेंगे या सिक्स को प्रीफर करेंगे। अब ऑप्शन देखिए सिक्स परसेंट का दिया है तो फिर सिक्स परसेंट को हम देंगे आंसर, बिल्कुल डी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, अगला 131 नंबर क्वेश्चन है, इसमें कहा जा रहा है कि निम्नलिखित में कौन सा विकल्प वायु घर्षण अवमंदन की एक विशेषता नहीं है। अगर देखिए इसमें डैम्पिंग जो होती है वो चार, सॉरी तीन होती है। एक तो होती है एडी डैम्पिंग टार्क, दूसरा जो होता है एयर डैम्पिंग और एक होता है फ्लूइड फ्रिक्शन। सबसे अगर दक्षता वाली कहे, इफिशियंसी अच्छी की बात करें तो एडी डैम्पिंग बेहतरीन होती है। अब इसमें एयर फ्रिक्शन डैम्पिंग की विशेषता नहीं है, ये पूछा गया है। तो देखिए एयर डैम्पिंग की जो विशेषता होती है कि इसकी लागत मूल्य जो होती है वो कम होती है, यह इसमें किसी भी प्रकार के मैग्नेट की आवश्यकता नहीं होती है और यह सरलता से ऑपरेटेड होती है, लेकिन विश्वसनीय ये नहीं होती है। अगर विश्वसनीय की बात किया जाए तो वह एडी डैम्पिंग टार्क हो जाता है। तो ये थोड़ा सा इसमें विश्वसनीयता कम होती है और यही इसका डिसएडवांटेज होता है। और यहाँ पूछा है कि डिसएडवांटेज विशेषता नहीं है, तो यहाँ पे इसी को हम प्रीफर करेंगे क्योंकि अत्यधिक विश्वसनीयता नहीं होती है, यानी ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, अगला जो क्वेश्चन है 132 नंबर, इसमें कहा जा रहा है कि एल्युमिनियम परमाणु के कितने संयोजकता इलेक्ट्रॉन होते हैं, मतलब एल्युमिनियम में कितने वैलेंसी इलेक्ट्रॉनों की संख्या होती है। तो जब इसका आप इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करेंगे तो पहला कोष के हो जाएगा, एल हो जाएगा, एम हो जाएगा, एन हो जाएगा। पहला कोष के है, दूसरा एल है, तीसरा एम है और एन, एन चौथा है। तो एल्युमिनियम है तो एल्युमिनियम का सिंबल ए एल होता है और इसका परमाणु क्रमांक तेरह होता है। तो नियम के अनुसार पहले कोष के में दो इलेक्ट्रॉन रख देंगे, दूसरे एल में हम आठ रखेंगे। अब कितने हो गए तो आठ दो दस, कितने बचे तीन। चूंकि तीसरे कोष में हम अट्ठारह इलेक्ट्रॉन रख सकते हैं लेकिन हमारे पास तीन ही अवेलेबल है तो हम तीन रख देंगे। तो देखिए आठ दो दस एक तीन तेरह, तेरह इलेक्ट्रॉन हो गए ना, तेरह ये भी है। इसका मतलब कि सबसे बाह्य जो कक्षक होता है वही वैलेंसी कक्षक होता है। तो इसमें कितने इलेक्ट्रॉन है, तीन है, अर्थात एल्युमिनियम में इलेक्ट्रॉनों की संख्या मतलब वैलेंसी इलेक्ट्रॉनों की संख्या तीन होती है। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, अगला जो क्वेश्चन है 133 नंबर, इसमें कहा जा रहा है कि 15 ओम रेजिस्टेंस में 500 मिली एम्पियर की धारा प्रवाहित होती है तो इसमें वोल्टतापात कितना होगा, वोल्टेज ड्रॉप बताना है। तो रेजिस्टेंस आप 15 ओम देख रहे हैं, करंट का भी मान आप देख रहे हैं 500 मिली एम्पियर। अब इसमें वोल्टेज का ड्रॉप पूछा गया है तो वोल्टेज ड्रॉप का फॉर्मूला जो बनता है V बराबर I R बनता है। अब I R formula बन रहा है तो इसमें करंट जो है वो कितने की है, 500 मिली एम्पियर की। तो 500 मिली का मतलब है ten to the power minus third three हो जाएगा, इंटू रेजिस्टेंस 15 है, तो यहां से देंगे गुणा करेंगे तो पंद्रह पचे पचहत्तर, इसके बाद दो जीरो है, अब यहाँ पे माइनस तीन है तो यहाँ से देखिए माइनस तीन को जब हटाएंगे तो दो जीरो कैंसिल होगा और एक और अंक के बाद दशमलव लग जाएगा, यानी 7.5 वोल्ट हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। उम्मीद भी हम आप सबसे यही करेंगे कि आप सबको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। अगला 134 नंबर क्वेश्चन, इसमें कहा जा रहा है कि घरेलू प्रकाश व्यवस्था के लिए द्विपथीय स्विच डॉट डॉट के लिए प्रयुक्त किया जाता है। मतलब घरेलू प्रकाश व्यवस्था में हम द्विमार्गीय मतलब कि टू वे स्विच का प्रयोग कहाँ किया जाता है, तो टू वे स्विच का प्रयोग का मतलब होता है एक लैंप को दो स्थानों से कंट्रोलिंग करना। तो हम अपने घरों में सीढ़ियों में करते हैं ताकि जब हम ऊपर से नीचे उतरते हैं तो फिर बल्ब ऑफ हो जाए, कहीं जाना हो तो फिर पुनः आए तो उसको वहीं से ऑन करें, फिर ऊपर जब चढ़ जाए तो ऊपर उसको ऑफ करना चाहे तो वहीं से ऑफ कर दें। मतलब एक लैंप को दो स्थानों से हमको ऑन ऑफ करना हो तो वहां पे हम टू वे स्विच का प्रयोग करते हैं। अब इसका प्रयोग किया कहाँ जाता है तो सीढ़ियों की वायरिंग में किया जाता है और यही पूछा है, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। टू वे स्विच में अगर टर्मिनल की बात करेगा कि टर्मिनल कितने होते हैं तो याद रखिएगा टू वे स्विच में 3 टर्मिनल होते हैं। अगला क्वेश्चन, अगला जो क्वेश्चन है 135 नंबर, इसमें कहा जा रहा है कि निम्नलिखित में से किस उपकरण का उपयोग लकड़ी के कर्तन, छीलन और खांचना मतलब ग्रूविंग काटने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है। तो आप सब भी जानते हैं कि अगर लकड़ी के कार्यों में किसी प्रकार के उसमें ग्रूविंग काटना हो, उसका हल्का फुल्का छीलन करना हो, तो इन सब में हम फार्मर चीजल का प्रयोग करते हैं और उसी को हम अपने व्यवहारिक रूपों में रुखानी बोला करते हैं। तो ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये प्लायर दिया है, प्लायर से हम लोग स्क्रू को ढीला एंड टाइट करते हैं। हैमर से किसी भी पर हम चोट देने के लिए हैमर का प्रयोग करते हैं। सॉरी, यहाँ पे देखिएगा प्लायर लिखा है, प्लायर का मतलब है किसी भी जाब को पकड़ने और जकड़ने के लिए हम प्लायर का प्रयोग करते हैं। स्क्रू ड्राइवर से हम किसी भी स्क्रू को कसते हैं, ढीला करते हैं, खोलते हैं, ये स्क्रू ड्राइवर का काम होता है। अगला क्वेश्चन 136 नंबर क्वेश्चन में कहा जा रहा है कि निगेटिव गेट सिग्नल के उपयोग से निम्न में से किस डिवाइस को बंद किया जाता है। अगर बात किया जाए क्वेश्चन की तो बात क्वेश्चन में कहा जा रहा है कि किस डिवाइस को हम इनपुट सिग्नल के द्वारा गेट टर्मिनल पर देते हैं निगेटिव सिग्नल, तो वह उपकरण बंद हो जाएगा, तो वो होता है GTO, gate turn off thyristor होता है। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। और जीटीओ जो होता है एक दिशीय होता है। उसके बाद एससीआर जो होता है वह सिलिकॉन कंट्रोल्ड रेक्टिफायर होता है और यह भी एक दिशीय होता है। इसमें टर्मिनल की बात किया जाए तो इसमें टर्मिनल तीन होते हैं। कौन-कौन होते हैं तो वो हो जाएंगे एनोड, कैथोड और गेट हो जाएगा। इसमें तीन पीएन जंक्शन भी बनेंगे और लेयर की बात किया जाए तो लेयर चार होती है, लेयर चार हो जाएगी। फिर इसमें डिप्लेशन लेयर की बात किया जाए तो डिप्लेशन लेयर जो बनती है वो पीएन जंक्शन के बराबर ही बनती है। तो इसमें तीन पीएन जंक्शन बने तो फिर तीन डिप्लेशन लेयर भी होगी। इसके बाद डायक जो है, डायक में दो टर्मिनल होंगे, मेन टर्मिनल वन और मेन टर्मिनल टू। अब इसमें लेयर की बात किया जाए तो इसमें लेयर चार होगी। पीएन जंक्शन की बात किया जाए तो इसमें पीएन जंक्शन तीन होंगे। ट्रायक जो है इसमें तीन टर्मिनल होते हैं, main terminal one, main terminal two और एक गेट टर्मिनल हो जाएगा। अब इसमें भी लेयर की बात किया जाए तो इसमें भी लेयर समान होती है, चार ही होती है, और जंक्शन की बात किया जाए तो जंक्शन तीन होते हैं। और ये दोनों बाई डायरेक्शनल मतलब दो दिशीय होते हैं, दोनों दिशाओं में वर्क करते हैं। अगला क्वेश्चन, अगला जो क्वेश्चन है एक सौ सैंतीस नंबर, इसमें कहा जा रहा है कि यदि एक सीरीज फिर फील्ड टर्न्स को इस तरह समायोजित किया जाता है कि उसकी फुल लोड टर्मिनल वोल्टता नो लोड टर्मिनल वोल्टता के बराबर हो जाती है तो फिर जनरेटर कैसा है। इसमें तीन प्रकार के जनरेटर आते हैं, मतलब कि वह जनरेटर जिस पर हम लोड बढ़ाते हैं तो उसके टर्मिनल वोल्टेज पे कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, वो सदैव बराबर ही रहता है, तो उसे हम कहते हैं लेवल कंपाउंड जनरेटर। वही पूछा गया है, इसलिए ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। लेकिन अगर किसी पर लोड हम बढ़ाते हैं तो फिर उसका टर्मिनल वोल्टेज घटने लगता है तो उसे अंडर कंपाउंड बोला जाता है। और वैसा जनरेटर जिस पर लोड बढ़ाया जाए तो उसका टर्मिनल वोल्टेज बढ़ता चला जाए तो वह ओवर कंपाउंड जनरेटर होता है। उम्मीद करेंगे ये तीनों आपको समझ में आए होंगे। अगला क्वेश्चन 138 नंबर, इसमें कहा जा रहा है कि वार्ड लियोनार्ड प्रणाली के लिए निम्नलिखित में कौन से कथन सत्य या असत्य है। स्टेटमेंट दो दिए गए हैं, इसमें आपको बताना है कि वार्ड लियोनार्ड मेथड के लिए ये दोनों स्टेटमेंट में से कौन सही कौन गलत है। वार्ड लियोनार्ड मेथड जो होता है इसमें तीन मशीनों की आवश्यकता होती है और यह दोनों दिशाओं में हमें स्पीड कंट्रोलिंग के लिए देता है, मतलब सामान्य से अधिक और सामान्य से कम दोनों में स्पीड कंट्रोलिंग में इसको वर्क कर सकते हैं। यह इफिशियंसी वाली कंट्रोलिंग भी होती है। अब यहाँ पे देखिए स्टेटमेंट एक कह रहा है कि चाल को मोटर के घूर्णन की केवल एक दिशा में नियंत्रित किया जा सकता है, जबकि वैसा नहीं होता है। वार्ड लियोनार्ड मेथड में दोनों में हम कन्वर-, दोनों दिशाओं में इसे हम कंट्रोलिंग कर सकते हैं। चूंकि स्टेटमेंट कह रहा है कि एक दिशा में तो गलत हो जाएगा। दूसरा जो होता है कि इसमें अंतर्निहित पुनर्संयोजी अवरोधन का गुण होता है, रीजनरेटिव का गुण वार्ड लियोनार्ड कंट्रोलिंग मेथड में होता है। तो दो स्टेटमेंट तो सही है, एक गलत है। ऑप्शन नंबर डी देखेंगे तो पहला असत्य यानी गलत, दूसरा सत्य यानी राइट। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन एक सौ उनतालीस नंबर, इसमें कहा जा रहा है कि निम्नलिखित में से किस सेल को लेक्लांसी सेल के नाम से भी जाना जाता है। तो लेक्लांसी सेल जो होता है इसमें कंडीशंस होती है कि इसमें जो पॉजिटिव टर्मिनल होता है वो किसका बनता है, तो कार्बन का बनता है। निगेटिव टर्मिनल जो होता है वो किसका बनता है, तो वो जिंक का बनता है। इसी से इसका नाम पड़ जाता है कार्बन जिंक सेल। और यही पूछा भी गया था, ऑप्शन नंबर सी में देखेंगे तो दिया है कार्बन जिंक सेल। तो लेक्लांसी सेल को अन्य नाम कार्बन जिंक सेल से भी जाना जाता है। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। लेक्लांसी सेल की इलेक्ट्रोलाइट की बात किया जाए तो इसमें इलेक्ट्रोलाइट के रूप में हम एन एच फोर सी एल का प्रयोग करते हैं, यानी अमोनियम क्लोराइड का प्रयोग किया जाता है। इसके ई एम एफ की बात किया जाए तो एक दशमलव फोर सिक्स इलेक्ट्रॉन वोल्ट इसका ई एम एफ होता है। अगला क्वेश्चन, अगला जो क्वेश्चन है 140 नंबर, इसमें कहा जा रहा है कि केबल कोर की आसान पहचान के लिए उचित कलर कोडिंग दी जाती है। I S पंद्रह चौवन के अनुसार 4 ग्रेड वाले केबल के विभिन्न कोड के लिए कलर कोडिंग क्या होगी। आप सब भी जानते हैं हमारे इंडिया में फेज का जो क्रम होता है वो 3 होता है, आर वाई बी। तो ये तो 3 फेज हैं, यही से कलर हो जाता है और एक न्यूट्रल हो जाता है। तो न्यूट्रल का कलर जो आएगा वो ब्लैक हो जाएगा, ब्लैक हो जाएगा। इसके बाद आर फेज है तो ये रेड हो जाएगा। अगला वाई फेज है तो ये येलो हो जाएगा और ये बी है तो ये ब्लू हो जाएगा, मतलब कि लाल, पीला, नीला और न्यूट्रल का ब्लैक हो जाएगा। वही देखिए लिखा है ऑप्शन बी में लाल, पीला, नीला और ब्लैक यानी काला। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, अगला जो क्वेश्चन है 141 नंबर, इसमें कहा जा रहा है कि निम्नलिखित में कौन सा डीसी पर एसी का मान्य लाभ नहीं है। आप सब भी जानते हैं कि लॉन्ग ट्रांसमिशन मतलब लॉन्ग, लॉन्ग डिस्टेंस में अगर हमें ट्रांसमिट करना हो तो वहां पे हम डीसी को प्रीफर करते हैं। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए कि डीसी में हमको मिनिमम एक वायर की आवश्यकता होती है ट्रांसमिट करने के लिए, लेकिन डीसी में हमें कम से कम तीन वायर ले जाना ही पड़ेगा आर वाई बी का। इसलिए इफिशियंसी मटेरियल के हिसाब से, हर चीज़ के हिसाब से लॉन्ग डिस्टेंस में ट्रांसमिट करनी है तो वहाँ पे एसी के मुकाबले डीसी बेहतरीन होती है। तो डीसी की फ्रीक्वेंसी जो है ना वो आप सब भी जानते हैं जीरो होती है, लेकिन एसी की फ्रीक्वेंसी की बात किया जाए तो 50 हर्ट्ज होती है। और स्किन इफेक्ट जो प्रभाव होता है वह फ्रीक्वेंसी डिपेंडेंट पैरामीटर्स होता है। तो एसी में 50 हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी है, इसका मतलब है कि एसी में स्किन प्रभाव होगा, लेकिन डीसी की फ्रीक्वेंसी जीरो हर्ट्ज है, इसका मतलब है कि डीसी में स्किन इफेक्ट नहीं होगा। और यही मान्य लाभ नहीं है एसी का डीसी पे। अब यहाँ क्वेश्चन जो कहा था वो समझिए। क्वेश्चन कहा था कि डीसी पर एसी का लाभ नहीं है, क्यों? क्योंकि एसी में तो स्किन इफेक्ट होता है लेकिन डीसी में नहीं होता है। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब जनरेट के हिसाब से देखिएगा तो डीसी का जनरेशन हमें आसान होता है। अगला क्वेश्चन, अगला जो क्वेश्चन है 142 नंबर, 142 नंबर क्वेश्चन में कहा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा विद्युत रोधन पदार्थ संबंधी वैद्युतिक गुण नहीं है। विद्युत रोधन इसका मतलब है इंसुलेशन के हिसाब से कौन सा गुण है। तो श्यानता ऑप्शन ए कह रहा है, तो ये तो लिक्विड से है ना, लिक्विड से श्यानता होता है। और विद्युत रोधन का मतलब है किसी मटेरियल का अगर अच्छा विद्युत रोधन है, इसका मतलब है कि उस मटेरियल का परावैद्युत जो शक्ति होगी ना, डाइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ, वह मैक्सिमम होना चाहिए। तो एक समानता का मतलब है ये वोल्टेज ग्रेडिंग से मतलब है हर सतह की वोल्टेज को समान करना, और घनत्व तो अलग ही चीज हो गया। तो विद्युत रोधन से अगर संबंधित कोई चीज है तो फिर वहां पे परावैद्युतांक है, मतलब डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट है। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, अगला जो क्वेश्चन है 143 नंबर, इसमें कहा जा रहा है सीआरओ। सीआरओ का मतलब होता है कैथोड रे ऑसिलोस्कोप में एक्वाडॉग कोटिंग के लिए निम्नलिखित में से किस पदार्थ का उपयोग किया जाता है। तो सीआरओ जो होता है इसका फुल फॉर्म होता है कैथोड रे ऑसिलोस्कोप, और ये अपने डिस्प्ले पर राशियों को डिस्प्ले करता है, दिखाता है। तो इसमें एक्वाडॉग कोटिंग जो की जाती है उस पार्ट पे वह ग्रेफाइट मटेरियल से कोटिंग की जाती है। और वही चीज पूछा है कि किस पदार्थ से की जाएगी, तो फिर ग्रेफाइट से किया जाएगा। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, अगला जो क्वेश्चन है 144 नंबर, इसमें कहा जा रहा है कि विद्युत रोधी पदार्थ की सतह पर प्रभावित प्रवाहित धारा के लिए प्रतिरोध डॉट डॉट कहलाता है। इस क्वेश्चन को जब आप ध्यान से पढ़िएगा तो फिर आप आंसर भी इस क्वेश्चन के पढ़ने से ही निकल जाएगा। इसमें ध्यान से पढ़िएगा, देखिए क्या कह रहा है कि विद्युत रोधी पदार्थ की सतह पर, सतह पर प्रवाहित धारा के लिए विरोध जो होता है उस विरोध को क्या कहेंगे। तो आप सब जानते हैं कि करंट का अगर कोई विरोध करता है तो कौन है, रेजिस्टेंस है। चूंकि उस सतह पर करंट फ्लो हो रही है तो उस सतह पर एक रेजिस्टेंस लग रहा है, इसका मतलब है कि उस रेजिस्टेंस का नाम जो होगा वह सरफेस रेजिस्टेंस होगा, पृष्ठीय रेजिस्टेंस होगा। इसलिए ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, अगला जो क्वेश्चन है 145 नंबर, इसमें कहा जा रहा है कि लीकेज ट्रांसफार्मर का यूज किया जाता है। लीकेज ट्रांसफार्मर का यूज हम जो करते हैं वो लाइट में किया जाता है, और लाइट में भी एक सोडियम वेपर लैंप आता है जो गैस डिस्चार्ज लैंप की श्रेणी में काउंट किया जाता है, उसमें हम लीकेज ट्रांसफार्मर का उपयोग करते हैं। यहाँ पे वोल्टेज को घटाने के लिए, तो यहाँ पे लीकेज ट्रांसफार्मर कहाँ प्रयोग किया जाएगा, तो वह सोडियम वेपर लैंप में प्रयोग किया जाता है। Option number B correct answer हो जाएगा। इसके बाद सोडियम वेपर लैंप किस श्रेणी के अंतर्गत आता है, तो सोडियम वेपर लैंप जो है वह गैस डिस्चार्ज लैंप की श्रेणी में आता है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन में आपको इस फिगर को देख करके ही बताना है कि यह है क्या। 146 नंबर की सर्किट डायग्राम में निम्नलिखित प्रतीक का उपयोग डॉट डॉट के लिए किया जाता है। तो देखिए इसमें दो स्विच हैं, एक तो वन वे स्विच भी है और एक बार इन दोनों को साथ में ऑपरेट कराया जाएगा तो फिर ये टू वे स्विच की भांति भी वर्क करेगा। तो यहाँ पे देखिए ऑप्शन बी में करा है कि वन वे स्विच और टू पोल वे स्विच, यानी option number B correct answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, अगला जो क्वेश्चन है पॉपुलर क्वेश्चन है, आसान भले ही क्वेश्चन है लेकिन एग्जामों में ये सर्वाधिक बार रिपीट होने वाला क्वेश्चन है। अब 147 नंबर में कहा जा रहा है कि एक तरंग बाउंड यानी वेव बाइंडिंग डीसी मशीनों में 8 पोल होते हैं तो फिर समांतर पथों की संख्या कितनी होगी। अब ये क्वेश्चन जो है ना, डीसी मशीन में आपको दो प्रकार की वाइंडिंग देखने को मिलती है, एक तो होती है लैप बाइंडिंग और एक जो होती है वेव बाइंडिंग होती है। लैप बाइंडिंग को हम कंप्लीट बाइंडिंग भी कहते हैं, लेकिन वेव बाइंडिंग को इनकम्प्लीट बाइंडिंग भी कहते हैं। इसके बाद लैप बाइंडिंग में समांतर पथों की संख्या पोल की संख्या के बराबर होती है, लेकिन वेव बाइंडिंग जो होती है इसमें पोल की संख्या कितनी भी हो, रास्तों की संख्या यानी पैरेलल पाथ जो होगा वो मात्र दो होता है। इसके बाद लैप बाइंडिंग को हम समांतर बाइंडिंग कहते हैं, लेकिन वेव बाइंडिंग को श्रेणी बाइंडिंग करते हैं। लैप बाइंडिंग को वहां पे प्रीफर किया जाता है जहां पे करंट ज़्यादा की आवश्यकता हो और वोल्टेज लो हो, और वेव बाइंडिंग को वहां पे प्रीफर किया जाता है जहां पे वोल्टेज ज़्यादा हो, करंट कम हो। तो यहाँ पे समांतर पथ की बात किया था और तरंग बाइंडिंग, तरंग बाइंडिंग का मतलब होता है वेव बाइंडिंग। तो कितने रास्ते हो रहे हैं, दो रास्ता हो रहा है। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। अगर यही प्रश्न लैप बाइंडिंग के लिए रहता तो उसमें हम क्या आंसर देते, तो आठ पोल है तो फिर आठ लैप के कंडीशन में आंसर बनता। फिलहाल इसका आंसर जो होगा दो ही होगा, क्योंकि बाइंडिंग वेव कहा है। अगला क्वेश्चन 148 नंबर, इसमें कहा जा रहा है कि किसी भी परमाणु के के सेल में मौजूद इलेक्ट्रॉनों की अधिकतम संख्या क्या होती है। तो देखिए कोष में अधिकतम इलेक्ट्रॉनों की संख्या को रखने के लिए जो फार्मूला होता है वो टू एन स्क्वायर होता है। और कोष कहाँ से स्टार्ट होते हैं, तो पहला कोष के होता है, इसके बाद एल होता है, इसके बाद एम होता है, डॉट डॉट यही जेड तक चला जाता है। चूंकि के कोष की बात किया है तो इनमें नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है, नंबर ऑफ कोष होता है, यानी के कोष के लिए निकालेंगे तो एन बराबर एक रख देंगे, दूसरे कोष एल के लिए दो रख देंगे। तो यहाँ पे पहले कोष के लिए निकालेंगे तो टू इंटू वन का स्क्वायर वन और इंटू टू टू हो जाएगा, यानी के कोष में मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन की संख्या दो हो सकती है, दो से कम रख सकते हैं लेकिन दो से अधिक नहीं रख सकते। और अधिकतम की पूछा था इसलिए ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा, दो सही आंसर हो जाएगा। उम्मीद करेंगे कि आप सबको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा।
अगला जो क्वेश्चन है एक सौ उनचास नंबर, इसमें कहा जा रहा है कि which of the following is not a effect of armature reaction is DC generator. मतलब निम्न में आर्मेचर रिएक्शन का कौन सा इफेक्ट नहीं पड़ता है करने से, मतलब निम्न में दिए गए चारों ऑप्शनों में कौन सा इफेक्टिव नहीं है आर्मेचर रिएक्शन से। तो देखिए इसमें जो कहा जा रहा है ऑप्शन ए कि shifting of magnetic neutral axis, तो शिफ्टिंग किया जाएगा ना एम एन ए को, M N A magnetic neutral axis, और एक होता है G N A geometrical neutral axis. M N A को ही ब्रश अक्ष भी कहा जाता है क्योंकि ब्रश जो स्थापित किए जाते हैं वो एम एन ए पर ही स्थापित किए जाते हैं। तो इसको हम इसकी पोजीशंस को शिफ्ट करेंगे तो फिर आर्मेचर रिएक्शन पर प्रभाव पड़ेगा। तो ये तो होगा, चूंकि कहा है कि नहीं पड़ेगा, ये बात कहा है, इसको ध्यान में रखिएगा। Reduction in DC generator, armature reaction होगा तो फिर वोल्टेज जनरेटिंग वोल्टेज घटेगा ही घटेगा। कम्यूटेशन प्रॉब्लम, वो भी प्रॉब्लम होगी ही होगी। लेकिन अगर increase in number of pole, अगर पोल की संख्या को इंक्रीज कर देते हैं तो फिर इसका प्रभाव आर्मेचर रिएक्शन पर कोई नहीं पड़ता है, नहीं का पूछा था, इसलिए ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, और ये एक शिफ्ट का क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएगा डेढ़ सौ, इस वीडियो का अंतिम क्वेश्चन और एक क्वेश्चन का पेपर का कंप्लीट अंतिम क्वेश्चन एक सौ पचास। हमने सिक्स पार्टों में UPRVUNL के इक्कीस दिसंबर दो हज़ार बाईस के फर्स्ट शिफ्ट के क्वेश्चनों का सॉल्यूशन कंप्लीट कर दिया एक QUESTION PAPER का। यदि आप पहले के क्वेश्चन पेपरों को नहीं देख पाए हैं, मतलब पहले की वीडियो को आप नहीं देख पाए हैं, तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उस वीडियो का मैंने लिंक डाल रखा है, वहां से उन सभी फाइव पार्टों को कंप्लीट वॉच कर सकते हैं। इस QUESTION PAPER को आप ध्यान से विद्यार्थी पढ़िएगा ना, तो आपको आने वाले एग्जाम UPPCL_TG2 में हंड्रेड परसेंट भरोसे के साथ मैं कह रहा हूं कि आपको फायदा जरूर होगा, क्योंकि इस एग्जाम में भी देखा गया है कि पिछले के uprvunl tg2 और UPPCL_TG2 608 वैकेंसी के क्वेश्चन इस क्वेश्चन में हैं, तो इसको आप ध्यान से ज़रूर देखेंगे। इसमें कुछ नए प्रश्न भी हैं और नए प्रश्नों को आने की संभावना हंड्रेड परसेंट है, तो आप ज़रूर इन क्वेश्चनों को देखिएगा। फिलहाल चलिए एक सौ पचास अंतिम क्वेश्चन का सॉल्यूशन हम करते हैं। नीचे दिए गए कौन से मोटर उच्च प्रवर्तन बलाघूर्ण मतलब कि स्टार्टिंग टार्क प्रदान करती है, कौन सी ऐसी मोटर है जो हायर स्टार्टिंग टार्क प्रदान करेगी? तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन के हिसाब से चूज करना है। तो देखिए ऑप्शन में सी जो दे रहा है शेडेड पोल मोटर, ये सबसे लो स्टार्टिंग टार्क वाली होती है और ये छोटी मोटर होती है, इसका प्रयोग हम खिलौनों में करते हैं।
कैपेसिटर स्टार्ट है ना, तो कैपेसिटर के साथ जो मोटर स्टार्ट होती है वह उसका स्टार्टिंग टार्क हाई होता है। हम स्टार्टिंग टार्क हाई रखने के लिए ही मोटर को स्टार्टिंग में ही कैपेसिटर लगाते हैं। तो यहाँ पे चारों ऑप्शन में सबसे सूटेबल जो होगा कैपेसिटर स्टार्ट मोटर का स्टार्टिंग टार्क हाई होगा, इसलिए ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो सभी विद्यार्थियों से ये मेरा रिक्वेस्ट रहेगा कि आप सब वीडियो को लाइक कीजिएगा और साथ ही साथ अपने दोस्तों में भी वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा। और साथ ही साथ जो भी विद्यार्थी इस चैनल पे पहली बार आए हैं वो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेंगे। तो चलिए इस वीडियो में बस इतना ही, तब तक के लिए bye bye, take care, thanks for watching.